तो अस्सेलम वालेकूं दोस्तों आपका बहुत-बहुत इस्टभाल है इस चैनल में इस चैनल पर हम हमेशा आपके लिए बहुत सारे नकशिया फिर अमल बताते हैं जो कि आपकी बहुत सारे समस्याओं का समाधान करता है आपकी जिंदगी में जो मस्ले चल रहे होते हैं उस कि आपकी समस्या है उसको हल करने के लिए तो आज मैं आपको बता रही हूँ है एक मीम्बू से एक ऐसा अमल जिसे अगर आप करते हैं तो आपकी महबत आपके लिए दीवानी हो जाएगी आपकी बाहों में हमेशा हमेशा के लिए आजाएगी आपको बस एक बात का खयाल पाना चाहते हैं तो आप इस अमल को जरूर करें सच्चे मन से सच्ची दुआ के साथ आपको यह अमल करना होगा बिल्कुल भी अपने मन में को भी नेगिटेव या को भी ऐसा विचायर ना रखी कि कोई समस्या खड़ी हो आपको क्या करना है दोस्तों एक नीमू लेना है अगर आपको अपने पति का नाम अगर आप अपने शोहर को अपने वश में करना चाहते हैं तो शोहर का नाम लिखना है पीछी अपना नाम लिखना है तो अपना नाम लिखने के बाद पीछे की तरफ आपको अपनी प्रेमिका का नाम लिखना होगा इस तरह से एक नीमू ले लिजे दोस्तों और मीम्भू को अपने सीधे हाथ में रखने के बाद आपको पढ़नी है दुरूदे पाक उसके बाद उसका नाम लेना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं तो आपके वश में उस महिला को या उस इंसान को करने के लिए आपको एक बाद का और कि आपको ये सच्चे मन से पढ़ना है और दूसरी बात ये है कि आप जब दुरूदे पाक पढ़ने तीन बार तो उसके बाद आपको पढ़ना है मोहबतन मिन्नी जी हां ये मैं आपको दिखा रहे हूं आपको ये मोहबतन मिन्नी जो है वो पढ़ना है 311 बार मैं आपर लिख देती हूं जिससे कि आपको याद रहेगा 311 बार आपको महबतन मिनी पढ़ने के बार इस पर फूकना होगा नीमगु के उपर फूकें 311 बार आपको नीमगु के उपर फूकना है दोस्तों और आपके घर के आसपास में कोई भट्ती हो तो आपको ले जाकर वहाँ पर इस नीमगु को डालते समय फिर से आपको अपनी मुहबत के बारे में सोचना है और आप जब घर वापस आएंगे तो आपकी महबबत आपकी बाहों में होगी, महबबत आपसे फिर से महबबत करने लग जाएगी, जो भी वो व्यक्ति है, चाहिए महिला है या पुरुष है, आपसे फिर से उसे प्यार हो जाएगा, और आपकी प्रॉबलम सॉल्व हो जाएगी, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, अगर आपका कोई भी सवाल है, कोई और मसला है, तो आप हमारे नमबर पर कॉल कीजेगा, मौलवी सहाब आपके हर सवाल का, हर एक समस्या का हल बताएंगे, शुक्रिया दोस्तों